कोलियस, स्नेक प्लांट, सिंचेजिया, सिंगोनियम, इसके बाद देखिए एक ही पोथोस, सौंग ओफ इंडिया ये अड्रेसेन, चाइनीज वाइलेट, कॉपर प्लांट, या किलिफा, और अल्टर नेंत्रा, ये है लालशा, और इसके पास में रखा है परपल हाट, ये है अरेलिया, इसकी भी देखिए मैंने कटिंग लगाई है, और इस समय जन्वरी के ठंड में भी इसमें आपको नहीं ग्रोथ दिखाई दे रही है, और ये एक आप बहुत ही हाड़ी प्लांट है, और एवर ग्रीन प्लांट है, मतलब पूरे साल इसी तरह से हरा भरा बना रहेगा, आप अगर कुछ बातों का ध्यान रखें, मैं सारी केरिंग टिप्स शेर करूंगी, इसलिए वीडियो लास तक देखिएगा, देखिए कित इसलिए गर्मी बरसाद जन्वरी से लेके दिसंबर कहीं पे भी आपको अगर ये प्लांट दिख जाएं ले आईए और तुरंत अपने यहां इने कटिंग से लगाईए, हेलो एवरिवन, आप ये मेरा फॉलिएज सेक्षन देख रहे हैं, यहां बहुत सारे प्लांट, लेकिन कुछ ऐसे पर्मनेंट 20 हाड़ी प्लांट हैं, जिने आप कभी भी कटिंग से लगा सकते हैं, वही मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी, तो सबसे पहले मैं आपको यह भी बताती रहूंगी, कौन-कौन सा मैंने प्लांट अपने यहां गार्डन में कटिंग से ही ए यह भी बहुत एजीली कटिंग से लग जाता है, इसकी और भी मैंने कटिंग से लग जाता है, इसकी और भी मैंने कटिंग से लाई थी, मेरे घर के पास में ही लगी हुई है, उनकी बहुत पुरानी एक वाइन जैसी ग्रो हो गई है पूरी दिवाल पे, और इस समय भी आप को हर सीजन में ग्रोथ नजर आएगी बस जब पीक टाइम होता है हलकी सी स्लो हो जाती है अगला प्लांट है स्पाइडर प्लांट यह भी आप हमेशा लगा सकते हैं इस समय तो इसमें देखिए फ्लारिंग हो रही है बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है विंटर में तो यह भी हमेशा ही आपका ऐसी हरा भरा बना रहता है और इसके बाद अगला प्लांट है टर्टल वाइन इसकी मैं छ प्लांट है जो लास्ट परल से खेली होई थी तो अब तो भाइया एक एजिंग होती है न इस तरह से वो ब्राउन हो जाती है अगला प्लांट है यह बपल हाट इसकी भी छोटी सी कटिंग लेके आई थी और इत्ते सारे प्लांटर भर दिये हैं यह बहुत ही हारी मनी प्लांट की जैसे बहुत ही इसली कटिंग से ग्रो हो जाएगा अगर यह सूखा हुआ भी आपको घहीं मिल गया न उससे भी कटिंग से ग्रो हो जाएगा यह देखिए रंधभम की कटिंग यह लगा रखी हैं दो कटिंग है मेरे पास तो इसलिए भी और नहीं बना रह हो चुकी है एक च्छत पे रखी हुई है तो इस तरह से कटिंग लगाती ही रहती हूं बस ध्यान रखिए पानी देने का अगरा पानी देने का ध्यान रखेंगे और वेल्रेंज सॉयल बनाएंगे पानी जब तभी देंगे जब टॉप सॉयल राई हो तो बहुत अच्छे चलेंगे कटिंग भी अगला प्लांट है बोट लिली यह चोटी से चोटी कटिंग बहुत ही एजली लग जाती है और जिस भी प्लांटर में लगाएंगे ना वह पूरा प्लांटर कवर कर लेता है फिर आपको यह दीरे दीरे लग पैक नहीं पड़ेगा और बांटना पड आपके घर के आसपास जो भी पार्क होंगे सब मिल जाएंगे यह वंडरिंग जी हूँ है यह भी मैं कटिंग ही लेके आई थी यह मैं अपने कटिंग से एड़ किया था देखिए अभी इसमें ग्रोध हो रही है और सेम यह ब्राउन लीव्स वहीं है पुरानी लीव्स सू देखिए आपको नई ग्रोध इसमें नजर आ रही है सब पूरे इसकी दोनों ब्रांच पे नई ग्रोध आ रही है कहीं पेभी ड्रसीना की कोई भी कटिंग मिल जाए उसे लगाईए और यह देखिए सिंगोनियम की यह मैं दो कटिंग मैंने कटिंग से लगाया था यह जो इसमें भी देख रहे हैं आपको किती अच्छी नई ग्रोध दिखाई दे रही है पत्तियां किती फ्रेश बनी हुई है पुरानी पत्तियां एक दो यलो के गिर जाती है लेकिन इस सीजन में भी आप कटिंग से लगा सकते हैं इसके बाद पास ही रखा हुआ है यह है मदर इसकी तो आप एक पत्ति से ही नया प्लांट थैयार कर सकते हैं और भी मार्च अप्रेल में इसकी पत्तियों पे ही साइड से पप्स लगते हैं और फिर वो पूरे गार्डन में आपके फैल जाएंगे और यह देखिए इस तरह से इसमें फ्लार भी खिलता है लेकिन दब द इसकी पत्तियों थोड़ी सी रेडिश हो जाती है यह एक और कटिंग लगी है इसमें दू कटिंग लगा रखी है मैंने डेविल्स बैक बोन मैं यह दोनों कटिंग ही अपने प्रेस वाले भाया से लेके आई थी अप सोचिए फ्री मैड किया है तसुंदर प्लांट इसके आपको कहीं पे भी अम्रेला पाम दिख जाए ना आप ले आईए इसकी तो सिर्फ पत्ति से ही एसे उपर से कट करके ले आईए फिर इस पत्ति को पानी में डिप करके उल्टा करके रख देंगे तो उससे नया प्लांट बन जाता है वो मैं आपके साथ अभी शेयर करूँ अब देखे इस वे फ्लार खिला हुआ है जब फ्लार किला है इसका मतलब इसका ग्रोथ सीजन है और पूरे साल यह ऐसे हरा बना रहता है तो हर सीजन में पर्मनेंट प्लांट आपका हैपी बना रहेगा यह देखिये फाइलो डंडरॉन है इसमें मैं आपको दिखाती अगलो निमा को देखिये सेम देख रहे हैं आगलो निमा में भी यह लीफ आ रहे है यहां पे उते लीफ आ रही है यह अला स्व रही आ रही बस गेयर केप्स में उपके साथ शेयर की थी उसे फॉलो कीजिए देखिये जी जी प्लांट में यह यह नहीं और यह दोग ually शो यह एक देखिए डेविल्स बैकबॉन में लगा रखा है छोटे से ब्लांटर में इता अच्छा और हैपी चल रहा है इसके साथ साथ आप इस समय जेड ब्लांट को भी बहुत हर सीजन में ही लगा सकते हैं बस अगर पानी का ध्यान रखा और वैल्डरीन सॉइल ली तो देख भी वैरिगेटेड कोट क्रोटन है एजीली सब कटिंग से लग जाएंगे एक यह प्लांट और है ब्रोकन हार्ट का अब को इसकी रूट्स नजर आ रही है ब्रोकन हार्ट सिंगोनियम पोथोस फाइलोडरोन इन सब में न एरियल रूट्स होती है तो यह प्लांट तो आप बारो महीने अगर आपको कहीं पे इसकी कटिंग मिल जाती है बिल्कुल मत छोड़ी है तुरंत ले आईए यह प्लांट तो मैं बता नहीं बूल गई है स्वीट पोटेटो वाइन यह देख रहे हैं इसमें बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है इसके तीन शेड यह इसमें भ लाल सा और चाइनेज वाइलेट यह सब हैज प्लांट है और है तो आप जानते हैं वह हमेशा हरे भरे या लाल है तो लाल बने रहते हैं एवर ग्रीन प्लांट बस आप इस तरह से कटिंग ले लीजिए ध्यान रखिए यह नोड वालप हिस्सा हो जहां से पत्तिया निकलत अगर चाहें तो कंपोस्ट की जुड़त नहीं होती है लेकिन आप एक बार में ही प्लांटर में लगा रहे हैं तो 25 परसेंट ही कंपोस्ट दीजिए गा कि इस तरह से लगा दीजिए ध्यान रखिए कुछ दे 10 दिन तक शेड में रखिए जादा ठंड गर्मी में इसे इने और इसके साथ साथ पानी का ध्यान रखिए स्टार्टिंग में मॉश्र बना के रखिए लेकिन पानी तभी दीजिएगा जब टॉप सॉयल आपकी ड्राई नजर आए बाकी सारी कटिंग आप पानी में लगा सकते हैं लेकिन अभी विंटर में कि बाहर पानी रहता है तो रात में बहुत ठंडा हो जाएगा तो इंडूर रखिए आप सब अपनी बॉटल्स को या जिस वी डिबे में लगा रहे हैं बहुत अच्छे से चलेगा ब्राइट और चार से पास दिन में पानी जैंज करते रहेंगे में – 4 जाया छि